Channel learn with S T. दोस्तों this is the algebra and number system part eleven session. इस सेशन में हम देखेंगे rakesh yadav के क्लास नोट्स के क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर एक सौ सोलह टू क्वेश्चन नंबर एक सौ बीस के वीडियो सॉल्यूशन। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो देर नहीं करते हुए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक से लेके एक सौ पंद्रह तक ऑलरेडी मैं करा चुका हूं, तो क्वेश्चन नंबर एक सौ सोलह देखते हैं। एक सौ सोलह क्वेश्चन नंबर क्या कर रहा है, जैसे देखो मैंने अभी आपको बताया था ब्रेक करने का तरीका। क्या मैं ब्रेक कर सकता हूं इसको, क्या वन इंटू फाइव लिख सकता हूं? तो मैंने बोला था इसको क्या, जो यहाँ पे है उसी को यहाँ पे भी लिखा, तो फाइव इंटू नाइन लिख सकता हूँ। अब इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, नाइन इंटू थर्टीन लिख सकता हूँ। यानी कितना का गैप चल रहा है, चार का गैप, यहाँ भी चार का गैप चल रहा है, यहाँ भी चार का गैप, तो इसको मैं भी ब्रेक कर सकता हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा ब्रेक करने आपको पता होना चाहिए। इकसठ होगा तो क्या हो जाएगा ये पैंसठ, क्योंकि आपको पता होना चाहिए इकसठ इंटू पैंसठ क्या होगा, आपको डायरेक्ट होता है थ्री नाइन सिक्स फाइव। थोड़ा बहुत तो नॉलेज इतनी रखनी पड़ेगी क्योंकि चार का गैप, एक पता चल रहा है इकसठ तो दूसरा पैंसठ ऑलरेडी होगा। क्योंकि कभी भी देखो अगर मेरे को करना हो तो मैं कैसे बोलता कि देखो पांच जब भी आता है कोई भी नंबर का पांच पैंसठ में पांच का मल्टीप्लाई करोगे तो यूनिट जो नंबर यूनिट का आता है, यूनिट का मतलब इकाई का स्थान पांच ही आता है। यानी अगर ये पैंसठ अगर रखते हैं तो ये तुम्हारा ऑलरेडी इकसठ होगा क्योंकि गैप तुम गैप क्या डिफरेंस चार चार का चल रहा है। यहां तक समझ में आ गया। फिर मैंने इसके लिए फार्मूला आपको बताया था, क्या फार्मूला बताया था कि one by four one by four क्यों, देखो one one divide by four का गैप है इसीलिए फोर नीचे, one divided by first number, first number कितना है one minus last number, one divided by last number कितना है सिक्सटी फाइव। लो हमने कर लिया, डायरेक्ट कर लिया, तो क्या हो जाएगा one by four into sixty five minus one divided by sixty five, यानी तुम्हारा कितना हो जाएगा वन बाई फोर इंटू क्या sixty four by sixty five, तो सोलह चौके चौंसठ, यानी कि तुम्हारा कितना हो जाएगा सोलह बाई सिक्सटी फाइव, और ये तुम्हारा क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ऐसे कुछ क्वेश्चंस हैं, पहले मैं आपको ब्रेक करना सिखाता हूं ताकि आपको बहुत ही आसानी से समझ में आए। ऐसे क्वेश्चन को ब्रेक कैसे करोगे, नीचे से ब्रेक करते हैं। नीचे से कैसे ब्रेक करते हैं, वन डिवाइडेड बाई देखो two plus one divided by देखो आठ का एल सी एम लोगे तो आठ है और एक कितना हो जाएगा नाइन बाई एट। अब क्या है, ये नीचे वाला ऊपर चला जाएगा तो ऊपर चला जाएगा तो फिर क्या लिखूंगा one divide by two plus eight by nine हो जाएगा, एट ऊपर चला जाएगा। तो अब इसको फिर मैं क्या करूं, एल सी एम ले लो, एल सी एम लोगे तो वन डिवाइड बाई दो और नौ, नौ का एल सी एम नौ, नौ दूनी अठारह, अठारह आठ कितना हो जाएगा छब्बीस, यानी छब्बीस बाई नाइन, और फिर नाइन क्या चला जाएगा ऊपर, तो नाइन ऊपर चला जाएगा तो नाइन बाई क्या हो जाएगा twenty six, nine by twenty six इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा आंसर। तो इस तरह से आप क्वेश्चन बना सकते हो आसानी से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ऐसे भी क्वेश्चन आ गया, मैंने हमेशा बोला था नीचे से डील करना है, नीचे से डील करना है तो लिखो one by three plus one divided by one plus one divided by, अब देखो ये करोगे तो चार दूनी आठ एक नाइन बाई क्या हो जाएगा फोर, फोर को ऊपर ले जाओ तो फिर क्या बन जाएगा, डायरेक्ट मैं करूँ one divided by three plus one divided by one plus, इसको मैं करूँ तो क्या हो जाएगा फोर बाई नाइन हो जाएगा। अब फिर मैं क्या करूँ एल सी एम ले लूँ तो ऊपर का तो ऐसे ही रहने दो, one divided by three plus one divided by, अब देखो नौ और चार तेरह, तेरह बाई क्या हो जाएगा नाइन, फिर नाइन क्या हो जाएगा ऊपर चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा। नेक्स्ट स्टेप कर लेते हैं, one divided by three plus nine by क्या हो जाएगा तेरह। फिर मैं एल सी एम ले लूँ तो एल सी एम लूंगा तो इसमें क्या मल्टीप्लाई करूँ, तेरह तिया उनतालीस, उनतालीस और नौ, उनतालीस नौ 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 अठारह, तीन एक चार एक पाँच, तीन एक तीन एक चार अड़तालीस, यानी अड़तालीस बाई क्या हो जाएगा तेरह, और फिर तेरह क्या हो जाएगा ऊपर चला जाएगा, तो तेरह बाई क्या हो जाएगा तेरह बाई आपको हो जाएगा फोर्टी एट, और तेरह बाई फोर्टी एट आपका क्या हो जाएगा आंसर। तो इस तरह से आप क्वेश्चन को सिंपल नीचे से ब्रेक कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, फिर मैंने बताया था आपको हमेशा ऐसे क्वेश्चन को नीचे से ब्रेक करना है, तो नीचे से ब्रेक करने के लिए क्या करोगे, टू डिवाइडेड बाई ऊपर को लिख दो two plus two divided by three plus two divided by, अब देखो इसमें क्या करूंगा एल सी एम लूंगा तो तितली के नौ प्लस दो ग्यारह, ग्यारह बाई क्या हो जाएगा थ्री, थ्री क्या हो जाएगा ऊपर चला जाएगा, तो इंटू ये भी है ना तुम्हारा जो मल्टीप्लाई है यहाँ पे जीरो पॉइंट थ्री नाइन, तो ऊपर चला जाएगा। देखो फिर मैं क्या लिखूँ, two divided by two plus two divided by three into, ये थ्री ऊपर चला जाएगा ना, थ्री प्लस है, देखो यहाँ पे थ्री प्लस है तो थ्री प्लस तीन दूनी क्या सिक्स बाई इलेवन इंटू यहाँ पे तुम्हारा क्या दिया जीरो पॉइंट थ्री नाइन। तो अब देखो फिर एल सी एम ले लो, टू डिवाइडेड बाई नीचे से कैलकुलेट करो तो टू प्लस, देखो two plus two divided by into कितना है जीरो पॉइंट थ्री नाइन, और इसमें कितना ग्यारह तिया तैंतीस, तैंतीस छः कितना हुआ उनतालीस, उनतालीस बाई क्या हो गया ग्यारह, ग्यारह तो ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो मैं नेक्स्ट स्टेप कर दूं, टू डिवाइडेड बाई टू plus, ठीक है, ग्यारह दूनी कितना हो गया बाईस डिवाइडेड बाई उनतालीस into zero point three nine है ना, जीरो पॉइंट थ्री नाइन को लिख सकता हूँ उनतालीस बाई हंड्रेड, फ्रैक्शन दशमलव को हटा दिया तो उनतालीस बाई कितना हो गया हंड्रेड। लो उनतालीस से उनतालीस कट गया, इसको एक स्टेप और लिख देता हूँ, टू प्लस कितना हो जाएगा बाईस बाई हंड्रेड, बाईस बाई हंड्रेड यानी कि इसको और भी कर लूँ, फिर नीचे से सोल्व करूंगा तो टू डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा दो सौ प्लस बाईस, दो सौ बाईस बाई हंड्रेड यानी कि क्या हो जाएगा टू डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा दो सौ बाईस डिवाइडेड बाई हंड्रेड, हंड्रेड फिर ऊपर चला जाएगा यानी कि दो सौ डिवाइडेड बाई दो सौ बाईस, दो सौ डिवाइडेड बाई दो सौ बाईस ये तुम्हारा क्या हो जाएगा, अगर हटा कटा लूँ दो से तो हंड्रेड डिवाइडेड बाई क्या है एक सौ ग्यारह, यानी ये तुम्हारा क्या हो जाएगा आंसर। तो इस तरह से आप नीचे से ब्रेक करते हो ऐसे क्वेश्चंस को। नेक्स्ट, अब क्या क्वेश्चन इसके अपोजिट पूछ दिया, ये भी आपको S S C C G L two thousand C G L में सी जी एल में आपको पूछा गया, सी एच एस एल में पूछा गया, एम टी एस में भी पूछा गया और सी पी ओ में भी क्वेश्चन ये क्वेश्चन पूछा गया है algebra में। अब ऐसे क्वेश्चन को अभी तक हम क्या कर रहे थे, नीचे से ब्रेक कर रहे थे, लेकिन इसमें वैल्यू नहीं दी हुई, तो अब क्या है वैल्यू दे दी गई है कि सेवनटीन अपॉन सिक्सटीन होता है। तो ऐसे क्वेश्चन में हम इसको लेके चलते हैं क्या, वो भी अपोजिट। देखो सत्रह बाई सिक्सटी है ना, तो वन बाई क्या करते हैं सत्रह को नीचे ले आते हैं, तो क्या लिखते हैं सिक्सटी बाई सत्रह, क्योंकि फिर सत्रह ऊपर चला जाता तो सत्रह बाई सिक्सटी हो जाएगा। हम यहाँ से ब्रेक करके लेके बढ़ेंगे। अब लेके बढ़ेंगे तो फिर मैंने क्या बढ़ा, वन डिवाइड बाई सत्रह का भाग दो, सत्रह तिया कितना होता है इक्यावन, सत्रह तिया इक्यावन होता है ना, तो थ्री अपॉन तीन बार में चला गया इक्यावन और नौ कितना बचा नाइन अपॉन कितना सत्रह, इसको लिख सकता हूं तो इक्यावन अपॉन सत्रह साठ हो जाएगा। फिर मैं अब क्या करता हूं, अब देखो अगर फिर मैं क्या करता हूँ, इसको और भी ब्रेक कर लूँ, थ्री अपॉन क्या करता हूँ, नौ को ऊपर ले जाता हूँ तो वन डिवाइडेड बाई सत्रह, नौ को नीचे भेज देता हूँ। अभी तक मैं ऊपर भेज रहा था, अब ऊपर से नीचे की प्रोसेस है, इसको नौ लिख सकता हूँ तो फिर नौ ऊपर चला जाएगा, बात तो वही है, क्योंकि देखो वन अपॉन सत्रह अपॉन नाइन, नाइन को ऊपर ले जाओ तो भी नौ अपॉन सत्रह होता है, यानी हमने इसको क्या कर लिया, वन अपॉन के फॉर्म में कर लिया। वन अपॉन के फॉर्म में इसलिए किया ताकि हम आसानी से क्वेश्चंस को बना सकें, ठीक है। तो वन अपॉन ये हो गया। अब फिर इसके बाद प्रोसेस, नेक्स्ट प्रोसेस देखो, वहां से one divided by three plus नौ का भाग दो सत्रह में, तो नौ का भाग दोगे सत्रह में वन ऊपर है, नौ का भाग दोगे सत्रह में तो नौ दूनी अट्ठारह, यानी कि नौ इकाई नौ, नौ one plus eight by nine, तो सत्रह ये हो जाएगा। अब फिर क्या हो गया, अब देखो यहाँ के बाद देखो आगे यहाँ तक one by three plus one divided by one plus, अब देखो एट को फिर क्या करते हैं, उल्टा कर लेते हैं, वन डिवाइडेड बाई क्या नाइन बाई एट, नीचे शिफ्ट कर देते हैं, ठीक है, नीचे शिफ्ट कर देंगे तो देखो one divided by three plus one divided by one plus, अब इसको मैं देखो वन ऊपर है, अब ये बताओ नौ को फिर क्या करते हैं, एट के फॉर्म में ब्रेक करते हैं, तो आठ से भाग दो तो आठ इकाई आठ, वन प्लस कितना हो जाएगा one by eight, one plus one by eight कितना हो जाता है नाइन बाई एट, यानी फाइनली हमने मूव कर दिया। अब ये बताओ ए बी सी डी की वैल्यू पूछ रही है, जो नीचे वाला है देखो हमने इस फॉर्म में पूरा का पूरा कन्वर्ट कर लिया। डी की वैल्यू कितनी है ये, सी की वैल्यू कौन सी है ये, बी की वैल्यू कौन सी है ये, और ए की वैल्यू कौन सी है ये। तो अब ये बताओ हमसे पूछ क्या रहा है, A plus B plus C plus D, A की वैल्यू कितनी है तीन, बी की वैल्यू कितनी है वन, सी की वैल्यू कितनी है वन, प्लस डी की वैल्यू कितनी है एट, यानी आठ तीन ग्यारह, ग्यारह बारह और एक तेरह, तेरह क्या हो जाएगा तुम्हारा इस क्वेश्चन का आंसर। इस तरह से आप क्वेश्चंस को बना सकते हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक करें। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी मैं वीडियो डालूं तो सबसे पहले मिल जाए। और यहाँ पे मैं ऑलरेडी rakesh yadav के क्लास नोट्स के डेली rakesh yadav के क्लास नोट्स के वीडियो सोल्यूशन प्रोवाइड करता हूँ ताकि आप बेटर अंडरस्टैंडिंग हो सके। Thank you, bye bye, मिलते हैं हम नेक्स्ट पार्ट में।